नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और हरियाणा के युवाओं के बीच एक सोच का जो डिफरेंस या बदलता माहौल है, विचार कभी कुछ बदलते हैं कभी कुछ बदलते हैं, उनको लेकर एक छोटी सी स्टोरी भी आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। क्या ऐसा ही युवाओं के साथ हो रहा है? ये आपके विचार भी आप कमेंट सेक्शन में साझा करना, लेकिन वीडियो पूरा देखने के बाद एक बार वीडियो पूरा आप जरूर देखना। कभी हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के बारे में 2014 के बाद से अच्छा माहौल बना था कि भर्तियां रेगुलर हो रही हैं। उसके बाद साथियों जो 2019 में नई सरकार बनी उसके बाद भी माहौल कुछ ठीक ठाक शुरुआत में था, लेकिन लगातार माहौल अब युवाओं में एक नेगेटिविटी फैल गई है क्योंकि भर्तियों का प्रोसेस रुक सा गया था। लेकिन एक स्टोरी किसी ने सुनाई है, वो मैं आप तक शेयर कर रहा हूं कि एक बार एक लड़का किसी पेड़ के नीचे छांव में, कड़कड़ाती धूप की बात कर रहे हैं हम, गर्मी का माहौल है, जून जुलाई का महीना है, तो उस समय कड़कड़ाती धूप में एक युवा पेड़ के नीचे खड़ा था। अब उस युवा को प्यास लगी तो वो मन में सोच ही रहा था कि मैं किसी टंकी या किसी नल के पास जाऊं और अपनी प्यास बुझाऊं। जब उसके मन में यह विचार आ रहा था तो आपको पता है कड़कड़ाती धूप में बाहर जो पानी रहता है वो ठंडा कम रहता है, लेकिन प्यास कैस, जब प्यास आपको ज्यादा लगी हो तो पानी कैसा भी हो वो आप एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये युवा के मन में विचार कर रहा था और वो पेड़ से आगे चलने को हुआ ही था कि तभी पास में एक मकान था। उस मकान की खिड़की से एक आदमी आवाज लगाता है और बोलता है कि भाई साहब अगर आपको प्यास लगी हो तो पानी पिला दूं। तो वो लड़का सोचता है कि कितना अच्छा आदमी है, कितने नेक विचार है इसके, जो प्यासे को पानी पिला रहा है। मुझे प्यास लगी थी और भगवान ने तो फरिश्ता भेजा है, क्योंकि जब प्यास भयंकर होती है तो साथियों उस समय ऐसा लगता है कि किसी भी हालत में मुझे पानी मिल जाए तो अच्छा रहेगा। तो वो सोचता है कि ये तो आदमी बहुत नेक दिल इंसान है। अब वेट करता है 4-5 मिनट, लेकिन वो आदमी नहीं आता। इतनी ही देर में उस लड़के के विचार बदल जाते हैं। ये साथियों एक युवा की बात नहीं है, ये इंसान की प्रवृत्ति है। आप और हम होते तो भी अपने विचार यही होते। तो उस लड़के की विचार बदल जाते हैं और वो मन में सोचता है कि यार जब इसको पानी लेकर ही नहीं आना था, क्योंकि पास में ही घर है, 5 मिनट हो गए पानी लेकर आया नहीं, जब इसको पानी पिलाना ही नहीं था तो फिर पूछा क्यों? मैं यहां से अब तक तो जाकर और अपनी प्यास बुझा लेता।
तो उसके जो मकान मालिक था उसके प्रति नेगेटिव विचार उसके आने शुरू हो गए। उसके कुछ देर बाद वो आदमी जग में पानी लेकर आता है। तब मन में सोचने लगे, यार हो गया होगा किसी कारणवश लेट, क्योंकि विचार हैं वो तुरंत कुछ सेकंड में या कुछ पल में ही बदल जाते हैं। सोचा कि किसी कारणवश लेट हो गया होगा। अब वो आदमी नजदीक आता है तो उस आदमी की बात सुनकर वो युवा चौंक गया। उसने कहा, भाई साहब, जब मैंने आपसे पूछा कि प्यास लगी हो तो पानी पिला दूं, तो आपने जब हां भरी तो मैंने सोचा कि जब ज्यादा ही प्यास लगी है तो क्यों ना शिकंजी ही पिला दी जाए, तो मैं शिकंजी बनाने लग गया था, इसलिए मुझे टाइम लग गया। अब युवा के मन में सोचा, यार मैं तो इसके बारे में गलत सोच रहा था और ये तो बहुत नेक दिल इंसान है। लेकिन जब उसने एक घूंट ली शिकंजी की तो शिकंजी फीकी, उसमें मीठा नहीं डाला हुआ था। तब मन में विचार आया, यार जब इसने शिकंजी बनाई थी तो मीठा भी डाल के ले आता। उसी क्षण वो आदमी बोलता है कि भाई साहब, मैंने सोचा कहीं आपको शुगर ना हो, इसलिए मैंने इसमें चीनी नहीं डाली और चीनी की वो थैली साथ लेके आया था। तो इसमें जो छोटी थैली होती है जो चाय वगैरह की वो दी जाती है, आप सब समझदार हैं, जानते भी होंगे, तो ये आप डाल लीजिए अगर आप चीनी एक्सेप्ट करते हैं तो। तो वो फिर उसके मन में विचार बदल गया कि नहीं यार, मैं तो इस आदमी के बारे में गलत सोच रहा हूं, ये तो आदमी बहुत नेक दिल इंसान है। यानी कि साथियों, स्टोरी का मतलब यही है कि इंसान की प्रवृत्ति है, पल पल उसके विचार किसके प्रति क्या रहने वाले हैं वो बदलते रहते हैं। तो फिलहाल आजकल युवाओं के मन में भी यही माहौल चल रहा है। ये मैं एक दिन की, एक महीने की नहीं बता रहा, कई सालों की बात बता रहा हूं। जैसे पुलिस की भर्ती हुई या पुलिस की भर्ती आने वाली है या जो भर्तियां चल रही हैं, जो भर्ती जब तक शुरू नहीं होती तब तक ऐसा लगता है कि यार भर्तियां पता नहीं हरियाणा में आएंगी नहीं आएंगी, क्या माहौल बना रखा है। फिर उसके बाद अब से पहले के विचार बता रहा हूं साथियों, आगे क्या होगा ये सब भविष्य के गर्भ में है, मैं उसके बारे में कुछ नहीं कहना चाह रहा। लेकिन हो सकता है अगले ही पल आपके कुछ विचार बदल भी जाएं। तो वो युवा सोचते हैं कि पता नहीं भर्तियां होंगी नहीं होंगी, फिर भर्तियां आती हैं, युवा जोश में आता है कि अब तो भर्तियां होने वाली हैं।
तैयारी के लग जाता है, फिर एग्ज़ाम फिर एग्ज़ाम हो भी जाता है तो रिज़ल्ट का इंतज़ार करता है। लेकिन एग्ज़ाम होने के बाद में जब तक रिज़ल्ट आता है तब तक उसके कई बार विचार बदलते हैं, चाहे वो सरकार या आयोग के प्रति किसी के भी प्रति हो, लेकिन विचार बदलते रहते हैं। उसके बाद जब फाइनल रिज़ल्ट आता है, आखिरकार जिस युवा को जॉब मिलती है तो वो आखिरकार बाद में धन्यवाद भी देता है कि यार अगर सही तरीके से ये भर्ती हुई है ना तभी मेरा नंबर आया है, वरना तो मेरी जगह और ही कोई ड्यूटी पर होता। ये मैं किसी की प्रशंसा करने के लिए वीडियो नहीं बना रहा हूं, ये किसी साथी ने आज ही मेरे को सुनाया था, इसलिए मैंने सोचा मेरे को स्टोरी अच्छी लगी तो वीडियो बनाकर आप तक पहुंचाई गई है। अगर आपको स्टोरी से रिलेटेड लगता है कि मेरा एहसास भी ऐसा ही है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।